अस्सलाम वालेकुम गाइस, Fatima's Cooking में फिर से आपका एक बार वेलकम है। आज आपके साथ शेयर करने वाले हैं, मैं नहीं, यहाँ हम सब मिलके बनाने वाले हैं मटन अखनी पुलाव। तो आज जैसे कि हमारी सोसाइटी में है ईद की पार्टी, बकरा ईद की जो पार्टी होती है वो है, जिसके रात में सब खाना मिलके बनाएंगे और जितने भी सोसाइटी के मेंबर है सबको वहाँ ईद की दावत दी हुई है। तो नॉर्मली जैसे कि ज़्यादा कोई बाहर वाला नहीं, सिर्फ सोसाइटी के हम लोग मेंबर है। तो जैसे ये खाना बनेगा और फिर उनको सर्व किया जाएगा और साथ में बनेगा अखनी पुलाव के अलावा बनने वाला है सीख। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। तो यहाँ मटन सीख की रेसिपी तो मैंने नहीं ऐड किया हुआ है क्योंकि इसकी रेसिपी मैंने बाद में इंशाल्लाह बनाऊंगी, और जो अखनी पुलाव है वो रेसिपी मैं आपके साथ इसमें अभी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं।
यहाँ हमने तपेली में हमने गोश्त चढ़ा दिया है बॉईल होने के लिए। ये गोश्त है लगभग सात से साढ़े सात किलो है। यहाँ हमने बकरे का गोश्त ले लिया जिसको धो के हमने एक बड़ी तपेली में चढ़ा दिया है इसको बॉईल होने के लिए। इसमें हमने नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज डाला हुआ है और साथ में आपको जो ग्रे कलर का जो पोटला दिख रहा है उसमें हमने कुछ सौंफ, अजवाइन और अखा धनिया जो है वो उसमें पोटले में बांध के वो डाल दिया है हमने उसमें कि उसकी जो खुशबू है, उसका जो फ्लेवर है वो साथ में अखनी में आ जाए। तो इस तरह से आप देख रहे हो ग्रे कलर का पोटला, इसमें पोटला बना के हमने डाल दिया है। अब जब ये अच्छे से बॉईल होएगा गोश्त, ये गोश्त को पूरी तरह से बॉईल नहीं करना है, इसको हम बॉईल करेंगे 75% और बाकी जो कुक हो जाएगा वो पुलाव में अंदर से जब हम डालेंगे तो ज़्यादा उसमें कुक हो जाएगा वो। तो यहाँ जैसे कि यहाँ हम इसको बॉईल होने दे देंगे अभी। और यहाँ जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ ये जो रेसिपी हम सब मिलके बनाने वाले हैं, तो ये हमारे पड़ोसी है शकील भाई, जो ये मेरी ज़्यादा करके हेल्प कर रहे हैं। तो यहाँ ये गोश्त जैसे कि चला रहे हैं, आप देख रहे हो। अब यहाँ जैसे कि गोश्त अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब यहाँ ये गोश्त की तपेली को हमने उतार लिया है और जो बड़ी तपेली है उसको चढ़ा देंगे गैस के ऊपर। और ये जो बड़ी तपेली है ये बहुत ही हैवी है, तो इसमें कम एक से तपेली नहीं उठ रही थी, तो यहाँ दो जन लगे तपेली उठाने के लिए। तो इस तरह से गैस के ऊपर तपेली चढ़ा दी है। और यहाँ आप जैसे कि देख रहे हो तपेली गैस पे चढ़ चुकी है। अब इसमें हम तेल ऐड करेंगे, तेल डालेंगे दो लीटर, क्योंकि खाना जो बन रहा है ये पैंतालीस से पचास जन के लिए बनने वाला है, तो इसलिए तेल ऐड कर दिया हुआ है इसमें। अब इसमें सारे हम डाल देंगे खड़े गरम मसाले, जितने भी खड़े गरम मसाले में आइटम आता है वो सारे इसमें ऐड कर देना, साथ में डाल देना शाहजीरा। और यहाँ मैंने जैसे कि सारे गरम मसाले ऐड कर दिया है। अब यहाँ हमने प्याज ले लिया, प्याज ले लिया है चार किलो और उसमें हमने डाल दिया है साथ में थोड़ा सा कड़ी पत्ता। अब यहाँ प्याज को हम अच्छे से ब्राउन होने तक अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। और यहाँ आप देख रहे हो सभी कुछ ना कुछ यहाँ कर ही रहे हैं और यहाँ सब जैसे कि सब मिलके बनाने वाले हैं। यहाँ सीख बना रहे हैं, मटन सीख, और यहाँ जो हमारा अखनी पुलाव वो भी बन रहा है। और यहाँ देख रहे हो आप, ये हमारे शकील भाई है, ये किस तरह से चम्मच चला रहे हैं इसमें तपेली में।
अब यहाँ इसको हम प्याज को ब्राउन कर लेना है और साथ में ये चम्मच चलाने के लिए अभी हम आ गए हमारे साथ वाले के इकबाल भाई। ये भी हँसते हँसते बना रहे हैं क्योंकि सबको बहुत ही मज़ा आ रहा था तपेली में चम्मच चलाने के लिए तो इसलिए सब के सब इसमें हिस्सा लिए हैं। और जैसे कि आप देख रहे हो प्याज ये ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ मैंने अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करने से पहले इसमें हम पहले से जो कांदा ब्राउन हो गया वो निकाल लेंगे। तो जब जब हमारा जब पुलाव रेडी हो जाएगा तो उसके ऊपर थोड़ा सा हम जो बिरिस्ता है वो ऐड करेंगे। तो इसलिए यहाँ थोड़ा सा मैंने ये बिरिस्ता निकाल लूँगी ऊपर से। यहाँ जिसके मैंने वो बिरिस्ता निकाल लिया है। अब इसमें ऐड कर दिया अदरक लहसुन का पेस्ट। और अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो मैंने लिया हुआ है, या मैंने आधा किलो लहसुन ले लिया है, पाव किलो अदरक ले लिया है, वो ऐड कर देंगे। और जो तपेली में जो अदरक लहसुन बचा हुआ है उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसको भी ऐड कर देंगे साथ में। और यहाँ इसको पहले भून लेंगे हम। और जब भी आप अखनी पुलाव बनाओ, एकदम फ्रेश मसाले का बनाओ तो बहुत ही और टेस्टी बनता है। जैसे कि फ्रेश अदरक लहसुन होना चाहिए, फ्रेश हरा मसाले का पेस्ट होना चाहिए तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और यहाँ जिसके अदरक लहसुन मैं भून रही हूँ और यहाँ थोड़ा सा इसमें तपेली में पानी ऐड कर देंगे अभी। अब यहाँ इसको अच्छे से भून लेना है। देखिए यहाँ इसको हम जैसे कि भून रहे हैं। यहाँ जैसे कि अच्छे से अदरक लहसुन ये हमारा भून चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे हम हरी मिर्ची का पेस्ट। जो हरी मिर्ची का पेस्ट है वो मैंने धरधरा पीसा हुआ है, हरी मिर्च को ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। तो इस तरह से मैंने हरी मिर्ची ले लिया है। ये मैंने ले लिया है लगभग पौना किलो हरी मिर्ची ले ली मैंने। इसको हमने धरधरा पीस लिया है। अब इसको भी इसी में डाल के अच्छे से भून लेना है और थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया हमने इसमें। यहाँ जैसे कि आप देख रहे हो सब हमारे मेंबर खड़े हैं, कोई बैठे हैं, कोई इस तरह से चम्मच चला रहा है। और यहाँ इसमें थोड़ा सा मैं ऐड कर दूँगी अभी चाइनीज़ नमक। उसे जो टेस्ट है ज़्यादा नहीं डालना है, इसको लगभग मैंने अंदाजे से डाला हुआ है, लगभग आप दो से तीन बड़े चम्मच मैंने ऐड कर दिया है। अब जाएगा टेस्ट के हिसाब से जाएगा नमक। अब यहाँ मैंने जिसके अच्छे से मसाला भून लिया था, अब इसमें ऐड कर देंगे हम दही। या दही मैंने ले लिया है दो किलो दही। और यहाँ थोड़ी सी दही मैं बचा लूँगी क्योंकि जो ग्रीन चटनी बनाने वाली उसमें ऐड कर दूँगी, तो इसलिए थोड़ी सी दही मैंने बचा लिया है। अब यहाँ दही डाल के हमने इसको भून लिया है। अब जो हमने जो गोश्त बॉईल करके रखा हुआ था उसका पोटला हटा देना है और जो उसका अखनी के साथ ही गोश्त को बड़ी तपली में ऐड कर देना है और इस तरह से चला लेना है।
जब तक इसमें अच्छे से उबाल ना आ जाए, जब तक हम इसको चलाते रहेंगे। आप ये देख रहे हो, ये हमारे जी फ्लोर पे रहते हैं, इनका नाम है इमरान भाई। ये भी हेल्प करने आ गए, ये देखिए। अब इसमें ऐड कर देंगे हम हरा धनिया, पुदीना और हरी मिर्च। यहाँ मैंने इसको अच्छे से धो के कट कर लिया है, वो ऐड कर दिया है। और ये देखिए, अब आ गए शकील भाई चम्मच चलाने के लिए इस तरह से। और यहाँ जैसे कि ये इसमें मैंने पानी अंदाजे से डाला हुआ था। अब यहाँ ऐड कर देंगे हम चावल। चावल हमने लिया है छः किलो चावल लिया हुआ है। इस तरह से चावल ऐड कर दिया है। यहाँ से इसके चावल ऐड करने के बाद अब इसको मेन काम है इसको चलाना, क्योंकि बहुत ही बड़ा चम्मच था और ये बड़े चम्मच से चलाने नहीं आ रहा था। तो हमारे जो शकील भाई है वो ही पूरे पुलाव को जैसे कि स्टार्टिंग से एंड तक वही चलाते गए इसको इस तरह से। और यहाँ जो मैं पानी है उसको मैंने नाप से डाला हुआ है अंदाजे से, और साथ में थोड़ा डाल दिया है केवड़ा वाटर। अब इस तरह से इसको चला चला के इसको पानी इसके ड्राई कर लेना है, ज़्यादा नहीं चलाना है इसको, थोड़ा रुक रुक के चावल को इसे यखनी पुलाव को चलाना है। और इस तरह से आप देख रहे हो थोड़ा पानी अभी भी इसमें है, तो इसको थोड़ा सा हम स्लो आंच पे इसको हम जब तक पकने देंगे, फिर उसके बाद इसको चलाएंगे। और यहाँ जैसे कि हमने थोड़ा पुलाव जैसे कि थोड़ा पानी ड्राई होने रखा है, और यहाँ हमने ले लिया है मटन का जो सीख बनने वाला है, तो उसको मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और इंशाल्लाह ये जो मटन सीख कबाब की रेसिपी है वो इंशाल्लाह मैं कभी आपसे फिर कभी शेयर करूँगी, क्योंकि बिल्कुल वक्त नहीं मिला ये रेसिपी शेयर करने के लिए। तो इस तरह से अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे हम फटाफट। और यहाँ ये जो हमने जो सीख हमने बनाया है, ये है बीफ का मटन का हमने सीख बनाया हुआ है, तो इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर नहीं करी हूँ, इंशाल्लाह अगले टाइम ज़रूर करूँगी। और यहाँ हमारे सोसाइटी के बच्चे कोई कोई बच्चे रेडी होकर नीचे उतर गए, अब ये देख रहे हैं आपको हाई कर रहे हैं। और यहाँ ये यखनी पुलाव दम हो चुका था अच्छे से। अब इसमें हमने जो बिरिस्ता निकाला हुआ था वो ऐड कर देंगे, और ऊपर से हमने थोड़ा घी भी ऐड कर दिया था इस पर, और लास्ट में मैंने इसमें दे दिया था कोयले का बघार, लेकिन वो वीडियो हमें टाइम ही नहीं मिला निकालने के लिए। तो इस तरह से यखनी पुलाव तैयार हो चुका है। और यहाँ बच्चे आप देख रहे हो ये गाने पे बच्चे डांस कर रहे हैं, बहुत इंजॉय कर रहे हैं सोसाइटी के बच्चे। और यहाँ ये हमारे इमरान भाई है जो ये अभी जितना भी, और ये जो चेयर पे बैठे ये हमारे हैं जाकिर भाई। और यहाँ जो पीले टी शर्ट में बैठे वो है मेरे हस्बैंड, और ये जो बैठे हैं ये है जावेद भाई। तो यहाँ ये जेंट्स लोगों का काम है, ये जो सिक का जो मटन का है जो कबाब वो बनाना है, वो ये लोग की जिम्मेदारी है, तो ये लोग अपने अच्छे से लोग बना रहे हैं। और ये मेरे बेटे हैं। यहाँ जो मटन का जो सीख है वो इस तरह से लोग गरम गरम बना के निकाल रहे हैं। तो हम लोग उसमें फिर पाव, हरी चटनी, प्याज रख के हम सर्व कर रहे हैं सामने। अब देख रहे हो यहाँ शकील भाई ने पुलाव का काम ख़त्म हुआ तो सीख में जो है सल्ली में कीमा लगाने लग गए। और यहाँ नींबू, पाव, आप चटनी है, प्याज देख रहे हो। तो इस तरह से यहाँ पाव कट करके इसमें चटनी डाल के प्याज डाल के दिया जा रहा है। और यहाँ जिसके ये सीख पाव देने के बाद यहाँ फिर खाना सर्व किया हमने सबके लिए, ये देखिए।
यहाँ ये खाने का टेबल लग चुका था तो सबसे पहले लेडीज़ लोग बैठ गए खाने के लिए, उसके बाद फिर जेंट्स लोग का नंबर है, फिर वो बैठेंगे खाने के लिए। तो इस तरह से यहाँ हमारा खाना जो हमने बनाया था, बहुत ही सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। इस तरह से यहाँ हमने जो ईद की जो दावत रखी हुई थी सोसाइटी की पार्टी तो बहुत ही अच्छे से हो गई। तो यहाँ आप ये वीडियो मेरा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए, सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूले। तो चलिए मिलते हैं इंशाअल्लाह अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you and अल्लाह हाफिज़।